नमस्कार दोस्तों, मैं गौरव स्वागत करता हूं आप सबका आपके अपने परिवार स्वाध्याय श्री में। आशा करता हूं कि आप लोग बहुत अच्छे होंगे और अच्छे से पढ़ाई कर रहे होंगे। दोस्तों, जैसे कि आप लोग जानते हो कि आपकी बहुत जल्दी बहुत सारी वैकेंसी आने वाली है, बहुत जल्दी बहुत सारी वैकेंसी आ जाएगी। UP POLICE CONSTABLE, आपकी अदर वैकेंसी सब कुछ आ जाएगी। बस पढ़ाई करिए। और ऐसा नहीं होता कि वैकेंसी आ गई और आपके पास एक महीना फॉर्म भरने का है, उसके बाद आपने तैयारी शुरू करी और आपका एग्जाम निकल गया। नहीं यार, ऐसा नहीं होता। पढ़ाई कर रही है छः छः महीने कम से कम पढ़ाई करिए, लेकिन मेरा मानना है कि पढ़ाई करते रहिए जब तक आपका नंबर नहीं आ जाता। अपना एक एम बनाइए, उसे फोकस करिए और टारगेट बनाकर उसको और उस पर लगे रहिए। हर रोज पढ़ाई करिए, ना छः महीने ना एक साल, जब तक लगे रहिए जब तक अपने लक्ष्य तक ना पहुंच जाए। और वैसे भी स्वामी विवेकानंद ने कहा है कि उठो चलो और जब तक मत रुको जब तक अपने लक्ष्य तक ना पहुंच जाओ। कहां तक? जब तक अपने लक्ष्य तक ना पहुंच जाओ। ठीक है, तो चलते रहो, मेहनत करते रहो, नंबर आ जाएगा। जिस आज की की गई मेहनत कल का भविष्य लिख देगी। ठीक है ना, आज जो मेहनत करोगे वो कल का भविष्य लिखेगी और आज की गई मेहनत कल आपको बहुत अच्छा फल देगी। तो इसलिए बस पढ़ाई करते रहिए, आपके लिए इंपॉर्टेंट है। ठीक है, तो जैसे कि आप लोग जानते हो कि हमारा जो टॉपिक चला हुआ है संधि, ये क्लास रोज सुबह नौ बजे होती है। किस टाइम? 9 AM पर ये क्लास होती है। ठीक है ना, 9 AM पर रोज ये क्लास होती है डेली। तो संधि, हमारा टॉपिक क्या है? संधि। संधि में हमने स्वर संधि को बिल्कुल कंप्लीट कर लिया है। ठीक है, आज हमारा व्यंजन संधि भी कंप्लीट हो जाएगा। लास्ट क्लास है व्यंजन संधि की, और बचा क्या? विसर्ग संधि। क्या? विसर्ग संधि। लगभग चार क्लास के आसपास विसर्ग संधि में हमारी हो जाएगी। तो तीन क्लास, ये सॉरी, जितनी भी क्लासेस में हुई, आज ये हमारी लास्ट हो जाएगी व्यंजन संधि। ठीक है, तो हम शुरू करते हैं। हमारा जो टॉपिक है संधि। <clears throat> संधि हम शुरू करते हैं। आंख में थोड़ी दिक्कत है अभी भी, अभी भी पूर्ण रूप से ठीक नहीं हुआ है, लेकिन चलिए कोई बात नहीं, पढ़ाई करते हैं। जैसे कि आप लोग जानते हो कि हमने छह का नियम पढ़ा था। किसका? छह का, कि छह से पहले या किसी स्वर का मेल यदि छह से हो जाता है, किसी भी स्वर का मेल यदि छह से हो जाता है तो छह से पहले आधा छह लग जाता है, बस ये हमारा लास्ट नियम था। अब हम देखते हैं मैं संबंधी नियम। क्या देखते हैं? मैं, मैं संबंधी नियम। ठीक है, हम देखते हैं मैं संबंधी नियम। चलिए अभी तो दिखाई दे रहा है, ऊपर लिखा हुआ भी इतना नहीं है, इतना ऊपर नहीं है। <clears throat> मैं संबंधी नियम, मैं क्या कहता है? मैं संबंधी नियम में आपको पहले बता देता हूं कि मैं का मेल किसी भी वर्ग के किसी भी वर्ग के किसी भी व्यंजन से हो जाए, किसी भी वर्ग के किसी भी व्यंजन से हो जाए, वो सारणी याद है ना आपको, व्यंजन से हो जाए तो मैं जो है उसी वर्ग के अनुस्वार में बदल जाता है। किसमें? अनुस्वार में बदल जाता है, या हम कह सकते हैं उसी वर्ग के पांचवें में बदल जाता है। किसमें? पांचवें।
उसी वर्ग के पांचवें में बदल जाता है, बदल जाता है। <clears throat> उसी वर्ग के पांचवें में बदल जाता है। जैसे मैं का मेल अगर कैसे होगा तो मैं जो है कहीं में बदल जाएगा, मैं जो है वो बदल जाएगा किसमें, किसमें बदल जाएगा आपका, मैं बदल जाएगा डै में, ठीक है ना। मैं का मेल यदि जय से होता है तो मैं किसमें बदल जाएगा, अये में बदल जाएगा। च छ जय झ अणे में, सॉरी च छ जय झ अणे टे ठे डे ढे, टे ठे डे ढे अणे, अये में बदल जाएगा। किसमें, अये में बदल जाएगा। यही होता है ना कि यदि च से हुआ तो किसमें बदल जाएगा आपका, जय से हुआ या च से हुआ तो किसमें बदल जाएगा, अये में बदल जाएगा। यदि मैं कहूं कि मैं का मेल यदि तय से करा देते हैं तो तय थे दे दे न में बदल जाएगा, ठीक है। किसमें बदल जाएगा, न में बदल जाएगा, अनुस्वार में बदल जाएगा। अब समझ में आया मैं क्या कहना चाहता हूं? ये आपको समझ में आया कि मैं का मेल आप किसी भी वर्ण से करा लो, किसी भी व्यंजन से करा लो, मैं किसमें बदल जाएगा, मैं अनुस्वार में बदल जाएगा, अर्थात उसी वर्ग के पांचवें में बदल जाएगा। अब सबसे आसान बताता हूं कि मैं का मेल आप किसी से भी करा लो, ये आपने लिख लिया होगा, ये नोट कर लिया होगा आपने, ठीक है। अब मैं जो बताने जा रहा हूं उस पर ध्यान दीजिए। मैं का मेल आप किसी भी वर्ण से करा लो, मैं का मेल किसी भी वर्ण से होने पर, किसी भी, किसी भी व्यंजन से होने पर, हाथ जो बहुत ज्यादा दर्द कर रहे हैं यहां से, बहुत ज्यादा पेन हो रहा है, हाँ, व्यंजन से, मैं का मेल किसी भी व्यंजन से होने पर, किसी भी व्यंजन से होने पर मैं का अंग, ये अंक की बिंदी है, ठीक है, डंडे पर अंक की बिंदी बन जाता है, बन जाता है। सबसे आसान है ना, सबसे आसान है ना कि मैं का मेल किसी भी वर्ण से कराने पर, नोट करके लिखे यहां पे, सिर्फ मैं को छोड़कर, नोट, नोट, मैं का मेल मैं से होने पर यह नियम नहीं लगेगा, यह नियम नहीं लगेगा, ठीक है। मैं का मेल मैं से होने पर यह नियम नहीं लगेगा, ठीक है, मैं का मेल मैं से होने पर यह नियम नहीं लगेगा। पहले ही मैंने नोट करा के ये बात लिख दी है आप लोगों को कि मैं का मेल अगर मैं से कराते हो तो यह नियम नहीं लगेगा। ठीक है, सबसे आसान नियम है, सबसे आसान लगता है मुझे मैं का तय का। आप मैं का याद रखिए कि मैं का सबसे आसान होता है कि मैं का मेल किसी भी व्यंजन से करा लो, मैं का अंग बना देना, अंग की बिंदु बना देना, ठीक है, हो जाएगा। ठीक है, अब देखते हैं कुछ एग्जाम्पल को हम लोग देखते हैं। अगर किसी को वही एग्जाम्पल वही डेफिनेशन चाहिए तो लिख लीजिए कि मैं का, मैं के बाद किसी भी वर्ग का कोई भी व्यंजन आता है तो मैं उसी व्यंजन के अनुस्वार में बदल जाता है। किसमें? अनुस्वार में बदल जाता है। दूसरी डेफिनेशन लिखिए, यदि मैं का मेल, किसका? मैं का मेल यह रे ले वे, यह रे ले वे अंतस्थ व्यंजन या उष्ण व्यंजन श श श है से होता है तो मैं का अनुस्वार बन जाता है, अर्थात वो अंग की बिंदु में बदल जाएगा। बस हो गया फाइनल। ये आप लिख लीजिएगा, इसमें कोई दिक्कत नहीं है। हम एग्जाम्पल इसके देख लेते हैं, जो एग्जाम्पल आपके बहुत सारे काम आ जाएंगे। ठीक है, चलिए थोड़ा सा बस, हाँ चलिए पढ़ाई करिए, क्योंकि बस थोड़ा सा मुझे ऐसा लग रहा है कि देखिए कैसा लग रहा है, ये पेन हो रहा है, ये पेन हो रहा है, इस पेन की वजह से मुझे बहुत ज़्यादा दिक्कत हो रही है, इसलिए कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन हम पढ़ाई करते हैं अच्छे से। अरे अपना क्या है, अपने तो, अपन को तो पढ़ाई करनी है, अपने को तो पढ़ाई करनी है। चलिए अब देखिए, अब पढ़ाया आपको बहुत अच्छे से। चलिए मैं के कुछ एग्जाम्पल देख लेते हैं। क्या करते हैं, मैं के कुछ एग्जाम्पल देख लेते हैं, जैसे अहम प्लस कार, एग्जाम्पल एक देख लेते हैं, अहम प्लस कार, ये अहम है, मैं है, यार मुझे लिखना चाहिए अच्छे से, नहीं तो आप लोग बोलोगे कि सर समझ में तो नहीं आ रहा है क्या लिख रहे हो। ये लीजिए अहम, बस अहम, मैं के साथ हलंत है तो व्यंजन संधि कंफर्म हो गया। अहम, मैं का मिलन कैसे हुआ है, अर्थात मैं का मेल किसी से होने पर क्या हो जाएगा, आप कर दोगे अहंकार। क्या कर गया, अहंकार बन गया, अंक की बिंदी है के ऊपर अंक की बिंदी लग गया ना, हो गया ना, आसान होता है ये अहंकार। अगर बात करता हूं सम प्लस गत, सम प्लस गत, अब देखिए सम प्लस गत क्या करते हैं, सम प्लस गत। अब देखिए स का मैं का मेल किसी से हमें कोई फर्क नहीं पड़ रहा, हम क्या करेंगे, हम करेंगे ये वाला, ये हो गया संगत, क्या हो गया, संगत हो गया, कितना आसान है ना। अब देखिए सम प्लस जय, सम प्लस जय, हाथ पेन कर रहा है दोस्तों मेरा, थोड़ा सा हाथ में भी दर्द है मेरे बहुत ज़्यादा, ये हिस्सा, ये वाला हिस्सा बहुत ज़्यादा पेन कर रहा है, इसलिए मैं थोड़ा सा लिखने में प्रॉब्लम हो रही है। देखिए सम प्लस जय, अब देखिए से हमें क्या मतलब है, हमने तो पूरा मैं का अंग बना देना है संजय, क्या बना, संजय बन जाता है, क्या बन जाता है, संजय बन जाता है। और एग्जाम्पल देख लीजिए, इसमें क्या दिक्कत है, आप देखिए सम प्लस जीवनी, क्या देखिए सम प्लस जीवनी, ये है ना, सम प्लस जीवनी। इस वर्ड से कुछ तो आपको याद आ ही गया होगा ना भाई, इस वर्ड से कुछ तो आपको याद आया होगा। देखिए सम प्लस जीवनी, रामायण में चल देते हैं। अरे मैं क्यों लिखना, मैं तो हमें लिखना ही नहीं है, अगर हम मैं लिखेंगे तो गलत हो जाएगा, तो मैं तो हम बिल्कुल भी नहीं लिखेंगे। तो ये हो जाएगा शम, अंक की बिंदी लगा दी और जीवनी ऐसा कैसे ही जीवनी, संजीवनी क्या बना, संजीवनी बन जाता है। क्या बन जाता है, संजीवनी बन जाता है। जैसे सम प्लस तोष, बहुत ज्यादा एग्जाम में पूछा जाता है, सम प्लस तोष, क्या, सम प्लस तोष क्या बनेगा, सम प्लस तोष। से मैं को अभी कुछ नहीं लिखते, सिर्फ तोष लिख देते हैं, ठीक है। अब अंक की बिंदी लगाई, संतोष, क्या बना, संतोष बन जाता है। क्या बन जाता है, संतोष बन जाता है। जैसे सम प्लस कल्प, सम प्लस कल्प। अब देखिए स के साथ क्या आया, हमें कोई मतलब नहीं है, हमें सिर्फ मतलब है स, के, ल और प। क्या हुआ, अंक की बिंदी लगाया, संकल्प। क्या हुआ, संकल्प हो जाता है। कितना आसान है, देखिए कितना आसान है कि आप व्यंजन के साथ, सॉरी आपके मैं के साथ कोई भी व्यंजन है, हमें कोई मतलब नहीं है, हमें सीधा अंक की बिंदी लगा देनी है और आपका आंसर आ जाएगा। जैसे बात करते हैं सम प्लस हार की। आप कहोगे सर एग्जाम्पल बहुत हो गए, ये जो मैं एग्जाम्पल दे रहा हूँ ये एग्जाम्पल अब है ये र ल व श वाले, ये मैंने वर्ण वाले दे दिया आपको अच्छे से, व्यंजन वाले। अब हम दे रहे हैं आपको जो एग्जाम्पल दे रहे हैं वो दे रहे हैं हम किसका, हम जो एग्जाम्पल आपको अभी दे रहे हैं वो ये र ल व श है में जाएगा। जैसे सम प्लस हार, क्या, सम प्लस हार, सम प्लस हार। अब देखिए सम प्लस हार क्या बनेगा, सम प्लस हार। देखिए मैं, मैंने क्या कहा था, किसी का मेल हो जाए हमें कोई मतलब नहीं है, हमें संगहार, क्या लिखा, संहार, क्या लिखा, संहार हो जाता है, हमें कोई मतलब नहीं है। जैसे सम प्लस लगन, क्या, सम प्लस लगन, ये वो है जो बहुत ज्यादा एग्जाम में पूछा जाता है, सम प्लस लगन या लग्न। कुछ बोलेंगे कि सर लगन बोल रहे हैं, हाँ लग्न होगा वो मुझे पता है, लेकिन थोड़ा सा एडजस्ट आप कर सकते हैं, आप तो समझ रहे हो मैं क्या बोल रहा हूँ। तो सम प्लस लगन, अब देखिए संलग्न, क्या हुआ, संलग्न, क्या हुआ, संलग्न हो जाता है। जैसे आपका और क्या होगा, जैसे सम प्लस यम, क्या होगा, सम प्लस यम। अब देखिए स का मेल, मैं का मेल किसी से हमें कोई मतलब नहीं है, हमें सीधा मैं का क्या बना देना है, अंक बना देना है, संयम। क्या बना, संयम बन जाता है। देखिए कितना आसान हो गया ना भाई, मैं का जो नियम है वो बहुत आसान है, हमें इस बात से कोई मतलब नहीं है, ठीक है ना। जैसे सम प्लस रक्षण, सम प्लस रक्षण, ठीक है, अब देखिए स का क्या हो जाएगा, स का तो स और अंक, मैं का अंक की बिंदी और रे अक्षय और अणय, क्या बना, संरक्षण बन जाता है। क्या बन जाता है, संरक्षण बन जाता है। क्या बनता है, संरक्षण बन जाता है। ठीक है दोस्तों, क्या बन जाता है, संरक्षण बन जाता है। ठीक है, चलिए अभी के लिए इतना ही रखेंगे क्योंकि एग्जाम्पल बहुत सारे हो गए आपके। अभी हम दूसरा नियम देख लेते हैं अपना, क्या देखते हैं, नेक्स्ट नियम को हम लोग अच्छे से समझ लेते हैं। चलिए ठीक है, नेक्स्ट नियम को देख लेते हैं। नेक्स्ट नियम क्या कहता है, चलिए नेक्स्ट नियम क्या कहता है आपका, नेक्स्ट नियम कहता है कि यदि किसका मैं, हमने मैं का देख लिया, अब हम देखेंगे मैं का मेल मैं से। यदि मैं का मैं से मेल होता है, मैं का मेल मैं से होने पर, मैं से होने पर, मैं का मेल मैं से होने पर क्या होगा। देखिए जब मैं का मिलन मैं से होता है क्या होता है, बहुत आसान है, ये भी कोई दिक्कत नहीं है। जब मैं का मिलन मैं से होगा तो मैं का मैं बन जाता है द्वित, किसमें द्वित हो जाता है, क्या हो जाता है, द्वित। मैं का मेल मैं से होने पर, मैं का मेल मैं से होने पर मैं का मैं, ठीक है ना, ये थोड़ा सा फिर बोलोगे समझ में नहीं आया, एक ही बात है, नीचे लिख देते हैं इसको, मैं का मैं, ठीक है ना, इसे बोलते हैं द्वित। क्या बोलते हैं इसको, इसको बोलते हैं आपका क्या, द्वित बोलते हैं। क्या बोलते हैं आपका इसको, इसको बोलते हैं आपका क्या, द्वित। अरे क्या कर रहा हूं मैं, द्वित हो जाता है। ठीक है, मैं का द्वित्व हो जाता है। अब द्वित्व कैसे होता है इस बात को मैं समझाता हूं, अभी शायद नहीं दिखाई दे रहा, मैं ब्लैक ले लेता हूं। ठीक है, मैं का मेल मैं से होने पर क्या करेंगे, जब मैं का मेल मैं से होता है तो मैं का द्वित्व हो जाता है। क्या हो जाता है, द्वित्व। जैसे अगर जैसे की बात करता हूं, कुछ एग्जाम्पल अच्छे से देख लेते हैं। देखिए आसान है बहुत ज्यादा। द्वित्व आपसे पूछ लेता है वो एग्जाम में कि इनमें से द्वित्व वर्ण कौन सा है या इनमें से द्वित्व शब्द कौन सा है, बताइए। तो द्वित्व क्या होता है मैं अभी बता देता हूं आपको। मैं का द्वित्व कैसे हो जाता है, क्या हो जाता है, मैं का द्वित्व कैसे हो जाता है। जैसे सम प्लस मान, जैसे सम प्लस मान, से मैं, मैं आ और ने, सम्मान, ये हो गया द्वित्व। क्या हो गया, ये हो गया आपका द्वित्व हो जाता है। जैसे सम प्लस मिलित, जैसे सम प्लस मिलित, अब देखिए से आधा मैं पूरा मैं ई और ले ई और ते, क्या बना? सम्मिलित बन जाता है। क्या बनता है? सम्मिलित। मैंने कहा था कि पहले वाले मैं का आधा हो जाता है, हलंत लगाए तो आधा हो जाएगा, मैं का मैं हो गया, क्या हो गया? मैं का द्वित्व हो जाता है। क्या हो जाता है? जैसे सम प्लस मोहन, सम प्लस मोहन। अब देखिए से मैं मैं ओ है और ने, सम्मोहन। क्या बना? मैं जो है पहले वाला वो आधा हो गया, क्या बन गया? सम्मोहन बन गया। क्या बन गया? सम्मोहन बन गया। जैसे सम प्लस मति, क्या? सम प्लस मति, सम प्लस मति। अब देखिए से मैं मैं ते और ई, क्या बना? सम्मति बन जाता है। क्या बन जाता है? सम्मति बन जाता है। क्या बन जाता है? सम्मति बन जाता है। अब देखते हैं नेक्स्ट देख लेते हैं, ठीक है, कंप्लीट हो गया आपका मैं का पूरा कंप्लीट हो गया। कितना आसान था मैं का, मैं का किसी भी तरह से कोई दिक्कत मैं में नहीं होती, मैं का नियम बहुत ज़्यादा आसान होता है। क्या? बहुत ज़्यादा आसान हो जाता है। अब बात करते हैं न की, न का अणे होना, न का अणे होना, ठीक है, न अणे कब बनता है, ठीक है ना, न अणे कब बनता है बताइए। न का अणे होना, क्या होना? न का अणे, ठीक है, न का अणे कब होता है? देखिए न का, यदि न का अणे कब बनता है, यदि न के, सुनिए, यदि री रे और श के बाद न व्यंजन आता है तो न का अणे हो जाता है, यदि कुछ अपवाद को छोड़कर, ठीक है ना, यदि री रे और स के बाद न आता है, यदि नी ने श्री री रे और श के बाद क्या आता है? ने आता है, क्या आता है? ने आ जाता है, तो क्या होगा? ने का अणे हो जाता है, ने का अणे हो जाता है, अणे हो जाता है, ठीक है। री रे और श के बाद यदि क्या आता है, क्या आता है आपका? अणे आता है, ने आता है, तो ने का अणे हो जाता है। क्या हो जाता है? अणे हो जाता है, ठीक है, क्या होता है? अणे हो जाता है। और यदि क वर्ग या प वर्ग भी आते हैं तो भी ने का अणे होता है। क्या होता है? क वर्ग या प वर्ग वाक्य में, शब्द में क वर्ग या प वर्ग शब्द में कहीं भी आते हैं तो भी न का मैं हो जाता है। क्या? प वर्ग शब्द में, इसे काट दीजिए, शब्द में कहीं भी आते हैं तो भी न का अणय होता है, न का अणय हो जाता है। ठीक है, न का क्या हो जाएगा? अणय। कुछ अपवाद को छोड़कर, कुछ अपवाद को छोड़कर, अपवाद को छोड़कर, ठीक है ना, ये नोट कर लीजिएगा, कुछ अपवाद को छोड़कर, ठीक है ना। अब कुछ एग्जाम्पल देख लेते हैं इसके, एग्जाम्पल हम लोग देखते हैं इसके एग्जाम्पल क्या कहते हैं, इसके एग्जाम्पल क्या कहते हैं, एग्जाम्पल को हम लोग अच्छे से देख लेते हैं। देखिए एग्जाम्पल क्या कहते हैं ये हम लोग अच्छे से देख लेते हैं। देखिए एग्जाम्पल क्या कहते हैं, मैंने क्या कहा है, यदि न का, न का अणय कब होता है, न का अणय कब होता है, जब न का मेल न से पहले, न से पहले वाक्य में न कहीं भी हो। देखिए जैसे मैं एग्जाम्पल बता रहा हूं आपको, जैसे परि प्लस माण, क्या परि प्लस माण, सॉरी परि प्लस माण, तो पूरे कर देते हैं इसे। देखिए परि प्लस मान क्या होगा आपका, परि प्लस मान, ठीक है, परि प्लस मान। मैंने क्या कहा था कि न का मेल यदि न से पहले, न से पहले यदि री रे और श आता है, क्या श आ जाता है, तो रे का क्या हो जाएगा, रे का अणय हो जाएगा, क्या हो जाएगा, अणय हो जाएगा, ठीक है ना। तो अब देखिए रे, री रे और श कहा था ना मैंने कि परी, तो क्या आया, रे आया है, तो रे का क्या हो जाएगा, न का मैं हो जाएगा, ये परी और मान क्या होगा, परिमाण, क्या होगा, परिमाण हो गया, ठीक है ना, क्या हुआ, परिमाण हो जाता है। जैसे क्रिस प्लस न क्या होगा, क्रिश प्लस न। अब देखिए से आया तो कै का कै हो जाएगा, कै का कै, और ये क्या हो जाएगा, श का सही रहेगा, वो श आधा है तो आधा हो जाएगा और न का अणे हो जाएगा, तो क्या बना, कृष्ण बन जाता है, क्या बन जाता है, कृष्ण बन जाता है। और देख लीजिए जैसे परि प्लस नाम क्या हुआ, जैसे ये तो हो गया आपका, जैसे विष प्लस नु क्या हुआ, विष प्लस नु, विष प्लस नु। अब देखिए व ई आधा से अणे और ओ, क्या बना? विष्णु। क्या बना? विष्णु बन जाता है। क्या बन जाता है? विष्णु बन जाता है। क्या हुआ? विष्णु। क्या बना? विष्णु। न का क्या हुआ? अणे हो गया। से आ गया तो न का अणे हो गया। क्या हो गया? अणे हो गया। ठीक है ना। जैसे जैसे अगर बात करता हूं मैं कि भूस प्लस अण, क्या? भूस प्लस अण। देखिए मैंने आपको बताया है कि शब्द में न कहीं भी आए कोई दिक्कत नहीं है, शब्द में न कहीं भी आए कोई भी दिक्कत नहीं है, बस दिक्कत जब आती है जब न को न ना हो। ठीक है, शब्द में न कहीं भी आए कोई भी दिक्कत नहीं है। ठीक है, जैसे भूस प्लस न, जैसे स के बाद के साथ क्या है न, तो भ उ स और अण, क्या बना? भूषण बन जाता है। क्या बन जाता है? भूषण। एक मेरे शब्द का आ, मेरे उसका जवाब दीजिए आप लोग, आ, मैं आपसे कुछ पूछ रहा हूं। जैसे किम प्लस तू, किम प्लस तू, ये अंक की बिंदी यहाँ पे नहीं है, किम प्लस तू क्या बनेगा? जवाब दीजिए, कमेंट करिए, आंसर दीजिए। किम प्लस तू, देखिए मैं का मेल किसी से भी हो जाता है, किसी से भी, तो क्या बनेगा? किंतु। अंक की बिंदी बन जाएगा, क्या बन गया? किंतु बन जाता है। क्या बनता है? किंतु बन जाता है। ठीक है, तो आपको समझ में आया कि ये क्या था? आपको समझ में आया कि न का मेल किसी से भी हो जाए। मैंने कहा कै वर्ग या पै वर्ग किसी से भी हो जाए, श रे श, क्या री री रे से, किसी से भी होता है तो न का अणय हो जाता है, न कहीं भी आए शब्द में बाद वाले में, ठीक है ना। अगर पै वर्ग और कै वर्ग आता है, पै फे बे फे में, जैसे राम प्लस, ये तो उसमें आ जाएगा राम प्लस आयन, इसमें दो संधि होती है। क्या होती है? इसमें दो संधि होती है। कैसे, मैं एक बार करवाना चाहूंगा आपको। राम प्लस आयन, राम प्लस आयन। अब देखिए ये होता है रे आ, यहां पे संधि क्या हुई? यहां पे ए है और यहां पे आ है, दोनों का मेल हुआ तो क्या बना? आ बना। क्या बना? आ बना। ये बन गया आ, और आ रा मा ये, और जो न है इसका अणय कैसे होगा? क्योंकि प वर्ग का होता है मैं, तो इसका क्या हो जाएगा? रामायण हो जाता है। क्या हो जाता है? रामायण बन जाता है। ठीक है ना। तो ये कंप्लीट होता है आपका, यहां से हमने कंप्लीट कर लिया। अब लास्ट नियम हम लोग देख लेते हैं जल्दी से, टाइम कम है और मैं आपको अच्छे से पढ़ाना चाहता हूं, इसलिए मैं थोड़ा धीरे चला देता हूं क्योंकि टाइम भी है आपके पास, उसमें कोई दिक्कत नहीं है। ठीक है, अभी हमारे पास कुछ मिनट है तो हम लोग एक नियम और देख लेते हैं, स का नियम, कि स का स कब बनता है, स का श कब बनता है। ठीक है ना, ठीक है। देखिए स का श कब बनता है, श का श में परिवर्तन, ठीक है, श का श में परिवर्तन। अब देखिए श का किसमें, श का श में परिवर्तन। अब देखिए यदि स से पहले, यदि यदि देखिए यदि क्या करेंगे, यदि स से पहले ए और आ को छोड़कर, यदि स से पहले, इस यदि स से पहले, ये स मैंने वो वाला स लिख दिया, बीच वाला छोड़ दिया, यदि स से पहले, यदि स से पहले ए आ को छोड़कर, ए आ को छोड़कर कोई अन्य स्वर आता है, कोई अन्य स्वर आता है तो स का श हो जाता है। क्या होगा? तो स का श हो जाएगा। क्या होगा? श का श हो जाएगा। मैंने क्या कहा कि यदि स से पहले, स से पहले ये स है और इस स से पहले ए आ को छोड़कर कोई और स्वर आता है तो स का क्या हो जाएगा? स बदल जाएगा। स में और कुछ चेंज नहीं करेंगे, ठीक है ना, और कुछ भी चेंज नहीं करेंगे। कुछ एग्जाम्पल देख लेते हैं। एग्जाम्पल जैसे कि हम अगर हम बात करते हैं, कुछ एग्जाम्पल आपके यहीं पे हो जाएंगे। एग्जाम्पल कहता है आपका अभी प्लस सेक, क्या कहता है? अभी प्लस सेक, क्या कहता है? अभी प्लस सेक। देखिए अभी प्लस सेक। अब देखिए अभी प्लस सेक, मैंने कहा था कि ए आ को छोड़कर कोई और स्वर अगर पहले आता है तो से का से हो जाता है। ए आ नहीं आया, बिल्कुल ई आ गया तो ए आ का तो कोई मतलब नहीं है, तो ये हो जाएगा अभी सेम ऐसा का ऐसा ही, कोई और चेंज नहीं करेंगे, बस श का श कर देंगे और अभिषेक हो जाता है। क्या हो जाता है? अभिषेक हो जाता है। कुछ और देख लीजिए, जैसे नी प्लस सेद, जैसे नी प्लस सेद। अब देखिए नी से से पहले क्या आया, स्वर आया लेकिन ए आ नहीं आया, कोई और स्वर आया, तो ये क्या हो जाएगा? नी प्लस सेद का हो जाएगा निषेध। क्या हो जाएगा? निषेध हो जाएगा। क्या हो जाएगा? निषेध हो जाएगा। ठीक है, ठीक है, नी प्लस छेद का क्या हुआ? निषेध हो गया। क्या हो गया? निषेध हो जाता है। जैसे we plus सम, देखिए we plus सम। अब देखिए मैंने कहा था ए आ को छोड़कर कोई अन्य स्वर आता है तो से का से हो जाता है। ये क्या हो जाएगा? ये हो जाएगा विषम। क्या बना? विषम बन जाता है। क्या बन जाता है आपका? विषम बन जाता है। क्या बन जाता है? जैसे अनु प्लस संगी, जैसे अनु प्लस संगी।
अब देखिए मैंने क्या कहा था, मैंने कहा था आपको कि स का मेल यदि स से पहले, स से पहले कोई ए आ को छोड़कर कोई स्वर आता है, स से पहले ए आ को छोड़कर कोई स्वर आता है तो स का स हो जाता है। क्या हो जाता है? अनु, और ये स अंग और ई, अनुसंगी। तो इसी के साथ आपकी व्यंजन संधि जो है वो कंप्लीट होती है। क्या होती है? कंप्लीट हो जाती है। क्या हो जाती है? कंप्लीट हो जाती है। ठीक है, तो आ, दोस्तों व्यंजन संधि आपकी कंप्लीट होती है। हम इतना ही रखेंगे, कल हमारी विसर्ग संधि शुरू हो जाएगी। चार से क्लास के आसपास, तीन या चार क्लास उसमें कंप्लीट होगी, उसमें तो क्लास कंप्लीट कर लेंगे हम। आज व्यंजन संधि का लास्ट हो गया। तो अगर आपको क्लास अच्छी लगती है तो लाइक करना, शेयर करना और सब्सक्राइब करना। नए दोस्त हो तो कोई भी नया वीडियो को देख रहा है तो सब्सक्राइब करें चैनल को, ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक वीडियो को पहुंचाइए, ये आपका कर्तव्य है। और अगर आप वीडियो अच्छी लगती है तो आप ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक पहुंचाइए। ठीक है, तो आज व्यंजन संधि आपकी कंप्लीट हो गई, स्वर संधि हमने कंप्लीट कर ली है। अब हमारी बच्ची विसर्ग संधि तीन से चार क्लास में खत्म कर देंगे। तो आज के लिए हम इतने रखेंगे दोस्तों, धन्यवाद।